हालो दोस्तों आज हम आपके लिए लाए है स्टिल रेलिंग का काम ये देखे ये चड़ाव के लिए रेलिंग बनती है वो रेलिंगम बना रहे हैं ये चोरस विलसी बोलते हैं इसको चोरस विलसी में पीछ में इसमें तीन पाइप ड़ेंगे और जो सका टॉप चलेगा वो बना के तयार कर दी है बीच में तीन पाइप चोरस है विलसी में नट बोल्ड कसाते है इसमें और टॉप पाइप भी चोरस यह लगता है काफी कुपसुरत लगती है यह इसकी कॉस्टिंग आती है तकरीबन साड़ा पानसो से शेसो रुपए रनिंग फिट यह रनिंग फिट यह कार्च में टफन ग्लास में 12 mm का कार्च लिया है और नीचे चार इंची के स्पाइग लगाए है यह देखिए रेलिंग का काम हमारा चल रहा है यह देखिए इस टाइप के जो टपे रहते हैं उसमें ऐसी डेलिंग बनती है आप यह अपने घर पर बना सकते है तो रनिं फिट्स है यह हमने दो मंजीर की रेलिंग बनाई है पूरी उपर तक की छट तक की और इसमें 202 मट्रेल भी लगता है 304 भी लगता है और यह हमारे भाई काम कर रहे है यह स्पाइगट लगाने के लिए तैयारी कर रहे है जो बाहर काच में लगेगा यह हम बताएं आपको किसे लगाते हैं इस पाइगट जो काच हमने लगाये थे उसके एस पाइगट है यह यह बारा एमें के काच के लिए आते हैं और चार इंची's की हाइट रहती है उस तरह से यह लगाते 5 ऊ Im में होल करते हैं 1.5 इंची के जब इसका बिट मिलता है ग्राइंडर में लगा के तो इससे होल किये जाते हैं कि उसके बद दोस्तों यह च्छोंचा लगा दिये है और यह अर दिल्डाइट डाला जाता है इसमें इसके अंदर इस लिए दालता है दाकि यह मजबूत पकड़ बनें अगले ना बहा नहीं बहुत रहे देखिए यह मार भाई डालता है यह उसे तरह से पूरा अंदर तक ड पूपर यह इस टाइप से यह टाप लगाके और चेख करते हैं और यह देखिए हमारी डेलिंग जो है बनके तयार है काफी सुंदा डेलिंग बन रही है हमारी कुप्सुरत लग रही है इसका रेट पड़ता है तक्रविबन साड़ी 1100 और रनिंग फिट रनिंग फिट से रे झाल झाल